इस लेक्चर में हम जो चीज़ को देखने वाले हैं दैट इज़ magic commands. और ये machine learning पे जंप इन करने से पहले इस वजह से ज़रूरी है क्योंकि you need to estimate your resources, you need to estimate your time and some time you need to put everything in the output जो भी उस एक कोड सेल के अंदर हो रहा है। यानी कि नोटबुक आप यूज़ करते हैं, उसके सेल्स होते हैं, सेल्स के अंदर जो काम आप कर रहे हैं वो आउटपुट के अंदर भी शो हो, जस्ट आपके लिए नहीं बल्कि लेटर आने वाले लोगों के लिए भी, वो हम कर सकते हैं, uh, through magic commands. Magic commands क्या होती हैं, कैसे यूज़ की जाती हैं, मैं यहाँ पे इनका एक फोल्डर ही सेपरेट बना रहा हूँ, magic commands, और इनके अंदर हम देखते हैं magic commands क्या हैं। Zero one magic commands dot I P Y N P. So इनको मैजिक कोड्स भी बोला जाता है, magic commands भी बोला जाता है, but it's totally up to you आप किस तरीके से इसको ग्रेस्प करते हैं। कर्नल साहब मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पे मार्कडाउन में जाके हम लिखते हैं magic commands in Python Jupyter notebook. ठीक हो गया जी। सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि magic commands किस लिए यूज़ की जाती हैं। ठीक है, पहली चीज़ आपकी जो यहाँ पे हम कोई काम कर रहे हैं ना, से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ import, uh, pandas as P D and numpy as N P and, uh, then I convert that into code, for example something like this, and then इसके बाद मैं लिखता हूँ matplotlib and seaborn। मैं इसको रन करता हूँ। ठीक है, अब यहाँ पे देख रहे हैं टाइम आ रहा है मेरे पास 3 पॉइंट समथिंग, 4.3। जैसे मैंने इसको सेव करके किसी को सेंड करना, ये टाइम नहीं रहना वहाँ पे। And sometimes these kind of issues happen जब आप क्रॉस प्लेटफॉर्म, क्रॉस सिस्टम या क्रॉस, uh, डिफरेंट किस्म के, uh, जो नोटबुक्स हैं उनको यूज़ करते हैं। For example if somebody else wants to estimate something कि ये टाइम कितना लगता है, सो उसके लिए बेहतर तरीका ये होगा कि आप यहाँ पे परसेंट परसेंट टाइम लिखें और जो यहाँ पे मेरे पास इस तरीके से चीज़ आएगी that is useful for other people as well. CPU time कितना, वॉल टाइम कितना, टोटल टाइम कितना लगा है, ठीक है। And this happens when you are training and machine learning algorithm, या कोई बड़ा काम आप कर रहे हैं जिस पे अच्छा खासा टाइम लगना है, ठीक है। और ये होती है magic commands. Magic commands आप डबल, अ, परसेंटेज मार्क्स के थ्रू भी यूज़ कर सकते हैं, सिंगल के थ्रू भी कर सकते हैं। इन लाइन के लिए magic commands भी यूज़ होती हैं। There are some other benefits of using these magic, magic commands as well. Okay, यहाँ पे मैंने ये काम किया, ठीक है, आपको समझ आ गई कि हमारे पास टाइम प्रिंट हो गया। एक और काम आपको बताता हूँ, मैं यहाँ पे एक परसेंट लगाता हूँ एंड मैं साथ में आपको ये ओपन करके दिखाता हूँ, आपके सामने ही देखिए इतनी ज़्यादा चीज़ें आ गई हैं which can be, uh, taken as magic commands. ठीक है, सही है। अब इनको बारी बारी देखते हैं, मैं सारी की सारी नहीं आपको दिखाने वाला, जो इंपॉर्टेंट है वही बताऊंगा। मैं यहाँ पे लिखता हूँ पी डब्ल्यू डी।
ये क्या करेगा, ये चेक करेगा आप किस डायरेक्टरी में इस वक्त नोटबुक को यूज़ कर रहे हैं। ये आ गया मेरा डायरेक्टरी का पूरा पाथ, क्योंकि मैं विंडोज़ यूज़ कर रहा हूँ तो ये डबल स्लैशेस बैकवर्ड के थ्रू आएगा, यानी कि रिवर्स करने वाला काम, ठीक है। पी डब्ल्यू डी ये क्यों ज़रूरी है? ये अक्सर कहा था आपको पता नहीं लगता कि हमने पाथ कैसे देने हैं अपने डेटा के, ये उस काम के लिए ज़रूरी है। You need to define this, this is called P W D. और अगर आप यहीं पे इसी को सी डी लिखते हैं, इसका मतलब है कि आप यहां से किसी और डायरेक्टरी में जाना चाहते हैं, यानी कि नोटबुक यहीं रहेगी, लेकिन ये जो इससे आगे काम होगा वो डायरेक्टरी चेंज हो जाएगी, यानी कि C D change directory, change directory. So जो पाथ आपका ये पड़ा हुआ है 12 magic commands वाला, अगर मैं यहां से वापस जाता हूं, एक डायरेक्टरी पीछे जाता हूं, लेट्स सी, मुझे नहीं पता ये काम करता है कि नहीं, एंड हियर यू गो, आपके पास आप एक डायरेक्टरी पीछे चले गए हैं, ठीक है। एंड यहाँ पे हमारे पास एरर भी आ रही है कि विंडो एरर है, the system can not find the file specified in one directory back, ठीक है। Usually it works with the paths, but when you are changing the directory then you need to mention कि किस डायरेक्टरी में जाना है। से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे मुझे जाना है किसी और डायरेक्टरी में, ये Python ka chilla के अंदर मैं यहाँ पे बैठा हूँ, ठीक है, मैजिक कमांड के थ्रू। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे ये जो हमने पाथ लिया है, मैं ऐसा करता हूँ, कोशिश करता हूँ कि इस डायरेक्टरी में कॉपी करके हम यहाँ पे चले जाएं। I don't know if it will work और not, I will just try, let's see, and now it's changed, ठीक है। सो अब हम कहाँ पे हैं, पिछली डायरेक्टरी में आ गए। So this is some, some kind of terminal thing कि अगर मैं टर्मिनल में ये काम कर रहा होता, जैसे मैंने आपको पिछले दिनों भी दिखाया था कि यहाँ पे मैं पी डब्ल्यू डी लिखता हूँ तो मेरे पास डायरेक्टली आ जाती है ये वाली चीज़। तो अगर नोटबुक में लिखना है, you have to write percent with it, ठीक है। अब मैं चेंज डायरेक्टरी करता हूँ सी डी, और मैं यहाँ पे Python ka chilla के अंदर हूँ इस वक्त। अगर आप गौर करें तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ से फॉर एग्जाम्पल 12 मैजिक कमांड, मैं टैब प्रेस करता हूँ तो आया था, तो इसका मतलब मैंने चेंज डायरेक्टरी कर ली है। अब अगर आप गौर करें यहाँ पे magic commands के डायरेक्टरी के अंदर हूँ, पहले मैं कहाँ पे था, Python ka chilla के डायरेक्टरी के अंदर, ठीक है। So this is how it is working, और ये यहाँ पे मैं परसेंट सी डी के साथ चेंज कर सकता हूँ। देन हमारे पास अगली है जनाब, दैट इज एल एस। इसका मतलब है कि हमारे पास लिस्ट कर दो सारी चीज़ें जो यहाँ पे मौजूद हैं इस डायरेक्टरी में, L S list all things. और जो लोग, जो लोग लिनक्स यूज़ करते हैं दे नो कि आपका जो बेसिकली मैं इसको मैजिक कमांड के अंदर ही ले जाता हूँ, पाथ चेंज करके। ये जो आपके पाथ्स हैं ये बड़े मैटर करते हैं। अब देखिएगा मैंने पाथ चेंज किया दोबारा से, एल एस अब क्या करेगा, उस फोल्डर के अंदर जो फाइल है वही बताएगा आपको, and that is only this file. बाकी ये जो है डॉट का मतलब है कि इसके अंदर डायरेक्टरी है, ये पिछली डायरेक्टरी है, दीज आर जस्ट इंफॉर्मेशन। ये आपके पास एक फाइल है, एक फाइल है जिस फोल्डर के अंदर 818 बाइट्स है उसकी, और बाकी ये इतनी स्पेस फ्री है मेरे पास, समझ रहे हैं? So this is how you L S something, list the files in that directory, ठीक है। इसी तरीके से आपके पास आता है हु। अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ परसेंट हु, ठीक है। ये क्या करेगा, आपके पास जितने भी बेसिक एलियस हैं, ये जो भी काम यहाँ पे आपके पास स्टोर है, कोई ऑब्जेक्ट है, कोई वेरिएबल है, वो सारे लिस्ट आ जाएंगे हु, ठीक है। और ये क्या करेगा, ऑल वेरिएबल्स या ऑल एलियसेस उनको लिस्ट कर देगा। हम, हमें यहाँ पे जाने की ज़रूरत ही नहीं है, सिंपली आप यहाँ पे लिखें हु और ये उसको एनलिस्ट कर देगा, ठीक है। देन अगर मैं यहाँ पे इसी को परसेंट हुज लिखता हूँ, ये उनकी डिटेल भी देगा अगर वेरिएबल्स हुए। अब मैं यहाँ पे आपको पहले वेरिएबल बना के दिखाता हूँ, x is equal to ten, let's see, let's see, यहाँ पे हम बना देते हैं ऐसे for example P D dot, बल्कि data P D dot data frame, और इसका डेटा फ्रेम बनाते हैं, एक्स डॉट हेड करते हैं, लेट्स सी, ये हमारे पास एक डेटा फ्रेम है। अब वेरिएबल्स में जाके हम देखते हैं, ये हमारे पास एक्स एक डेटा फ्रेम बन गया। लेट्स सी कि ये यहाँ पे लेके आती है कि नहीं। हम्म, इट डिडंट वर्क। वो करते हैं पहले, एन पी एक्स आ रहा है पर इसकी डिटेल नहीं आ रही, that should be there, now it's there, okay. So पहले नहीं थी आ रही। ये हमारे पास हर वेरिएबल आ रहा है या हर एलियस आ रहा है और उसकी डिटेल हमारे पास आ रही है, ठीक है। So that was something wrong beforehand. अब एक और काम आप कर सकते हैं, एक सिंगल पर्सन लिख के टाइम लिखें और साथ में कुछ भी लगा दें, कोई भी एक कमांड लगा दें, it will directly count the time for that command. Command चलेगी, यानी कि एक्स डॉट डिस्क्राइब मैंने कमांड लगाई है, पीछे मैंने सिंगल टाइम मैंने यूज़ कर लिया है, इसका मतलब है मेरे पास जितना भी एग्जीक्यूट किया है टाइम अठारह अशारिया तीन मिली सेकेंड लगे हैं, तो ये मेरे पास आ गया। अब ये तो छोटा सा प्रोसीजर है ना, आई नो कि आपके लिए टाइम इंपॉर्टेंट नहीं है इस वक्त यहाँ पे, लेकिन इमेजिन करें दो घंटे के लिए आपने ट्रेनिंग लगानी है मॉड्यूल पे और फिर उसको करेक्ट करना है, आपको मल्टीपल टाइम्स उस काम को करना पड़ेगा। तो आप पहले एस्टिमेट करते हैं कि इतने डेटा पे कितना टाइम लग रहा है, उससे बड़े पे कितना लगेगा। So this is how you estimate your resources. फिर आप अपनी कंपनी वालों को बताते हैं कि अच्छा भाई हमें बड़े वाला पीसी लेके दो, हमें दो सौ छप्पन जी बी रैम चाहिए, फलां चाहिए, क्यों? क्योंकि इस पर हमारा गुजारा नहीं है। So this is how you estimate those things, ठीक है। अब एक और है, टाइम इट कमांड है, मैं इसको यहाँ पे डायरेक्टली पेस्ट करता हूँ। हमने क्या किया, यहाँ पे थाउजेंड जो है बेसिकली एक किस्म का लूप चल रहा है हमारे पास, ठीक है। और इसकी आउटपुट हमारे पास जैसे आती है मैं आपको दिखाता हूँ, 17.9 microsecond plus minus 575 nanosecond पर लूप। ये हमने थाउजेंड लूप चलाए हैं बेसिकली एक किस्म का रेंज ऑफ थाउजेंड हमने सम की है, एक दफ़ा, दूसरी दफ़ा, तीसरी दफ़ा, चौथी दफ़ा, पांचवी दफ़ा, थाउजेंड रेंजेस निकाल के सम की है। सो ये ऑन एन एवरेज हमारे पास सात रन्स का अगर देखें फॉर थाउजेंड लूप्स ईच, ये आ रहा है डेटा। तो आप क्या कर सकते हैं, टाइम इट, एक स्पेसिफिक प्रोसीजर का टाइम भी ले सकते हैं, वो मल्टीपल टाइम करेगा और उसका आपको एवरेज एंड स्टैंडर्ड डेविएशन दे देगा, ठीक है। समझ आई बात की? सो ये एवरेज है, एक प्रोसीजर को सम करने के लिए 17.9 लग रहे हैं और बाकी को आपके पास प्लस माइनस नैनो सेकंड्स दे रहा है, क्योंकि ये प्रोसीजर छोटा है, टोटल 14 सेकंड लगे हैं और हमने 7 रन एक किस्म के रन किए हैं। So this is how you calculate on an average, क्योंकि हो सकता है एक दफ़ा प्रोसीजर सही काम कर रहा हो, दूसरी दफ़ा ना सही कर रहा हो, सो इस वजह से हमारे पास ये काम चलता है। अच्छा, मैटप्लॉटलिब की एक मैजिक कमांड है, this is matplotlib inline, ठीक है, इनलाइन। ये क्या करता है, this actually render your plot in Jupyter notebook. ये यूजुअली तब होता था जब आपके पास Jupyter notebook के अंदर शो करवाने के लिए आपको जुपिटर रेंडरर करना पड़ता था। So at that point they started using this matplotlib inline. इससे क्या होता है, ये मैजिक कमांड है कि इनलाइन आपके पास जो प्लॉट है वो ड्रॉ हो। अब मैंने ये वाला प्लॉट ड्रॉ किया, लेट मी सी, क्योंकि मैंने यहाँ पे, uh, अनरिकग्नाइज आर्गुमेंट शो, ओके, सो इसको मैं डिलीट करता हूँ। ये हमारे पास प्लॉट आ गया। इनलाइन का मतलब है कि ये Jupyter notebook जो है ये इसी के अंदर इस तरीके से प्लॉट आ रहा है। अब आप कह रहे हैं कि इसको अगर मैं अनचेक करूं फिर भी तो सेम काम ही होता है, ऑफ कोर्स सेम काम हो रहा है, लेकिन इसकी जो प्रोसेसिंग है बैक एंड पे वो इनलाइन Jupyter notebook हो रही है, ठीक है। सो कहने का मकसद ये है कि P L T dot show अगर मैं यहाँ से इसको रिमूव करूँ और इसको रन करता हूँ, नाउ यू कैन सी कि हमारे पास जो प्लॉट बन रहा है ये बिल्कुल आपके पास Jupyter notebook के अंदर ही शो हो रहा है। But on the other side inline का मतलब ये है कि ये नोटबुक के अपनी जो रैम है उसके ऊपर नहीं जा रहा, ठीक है, it is just printing inside the notebook, पहले स्टोर हो जाता है।
So this is one of the things. Of course इसके अंदर अब Jupyter notebook की जब ये कमांड बनी थी उस वक्त तो खैर इतना कोई ज़्यादा मसला नहीं था, लेकिन रिसेंटली Jupyter notebook में काफ़ी ज़्यादा जिद्दत आ गई है। So we don't need to use this a lot of time, only we need to use this when we are having like multiple, um, what do I say, uh, neural networks running together. उस वक्त हम इसको यूज़ करेंगे, इस वजह से इस कमांड को बताना ज़रूरी है यहाँ पे। अच्छा, आप यहाँ पे वेरिएबल देख रहे हैं ये एक्स। आप एक और काम कर सकते हैं, अगर आप परसेंट रीसेट लिखें ना, सो क्या करेगी ये वाली कमांड, आपके सारे वेरिएबल रीसेट्स हो जाएंगे, ठीक है। Once detected variable can not be recovered, proceed yes no और बाकी चीज़ें। वार्निंग आ गई, this is kind of user input function. Y लिख के एंटर कर दें, ले जनाब उन्होंने जो जो किया, don't know how to reset, please run reset for details all and फलां फलां फलां। Let's see, x अभी भी पड़ा हुआ है, it should reset. Let's me try again. मैं ऊपर वाले सारे रन करता हूँ पहले, इंस्टॉल तो नहीं हो गया कोई, C D L S, okay, running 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 running, let's see, मैं इसको रन करता हूँ। Once deleted variable cannot be proceed yes or no, please enter to confirm, escape to cancel. Y yes, now it's reset. मैं अब दोबारा से who's लिखता हूँ, ठीक है जी, नेम स्पेस एम्प्टी हो गई है, सिंपल। और इसका फ़ायदा तब होता है जब आपने इतने ज़्यादा एक्स वाई डी एफ इधर उधर के नाम रख लिए और आपको समझ नहीं आ रही कि अब मैं नोटबुक को खाली कैसे करूँ। अदरवाइज़ आपकी नोटबुक चलती रहेगी, आपका सिस्टम स्लो होता रहेगा, आप पूछ सोच रहे होंगे कि ये कहाँ पे रैम जा रही है, जैसे गूगल क्रोम नहीं खाता रैम्स आपकी, इस तरीके से। फिर एक और होता है हमारे पास परसेंट हिस्ट्री। ये क्या करता है, आपको मैं रन करके दिखा देता हूँ क्या हाल है। जितनी भी कमांड्स आपने रन की हैं वो सारी की सारी आ गई। जो रन की हैं, ये जो उनतालीस लिखा आ रहा है ना, याद है स्टार्ट में नोटबुक में मैंने आपको बताया था वन पहली होती, फिर दूसरी, फिर तीसरी, फिर चौथी। अगर मैं इसको रीस्टार्ट करूंगा तो ये जीरो से स्टार्ट होगी, जो उसी में रन करूंगा वो आती जाएगी। This is how you can see all of those things. ये आपके पास list of all the commands जो अभी तक मैंने रन की हैं यहाँ पे, ठीक है। एक और चीज़ यहाँ पे बता दूं, समटाइम्स आउटपुट ट्रंकेटेड होती है, यानी कि सिर्फ कंप्रेस करके दी होती है। आप टेक्स्ट एडिटर में भी ओपन कर सकते हैं, ये आउटपुट है आपकी, ठीक है। सेकंड, आप सेटिंग में जाके सेल आउटपुट को चेंज भी कर सकते हैं। स्क्रोलेबल एलिमेंट, यानी कि यहीं पे आप स्क्रोलेबल एलिमेंट भी ओपन कर सकते हैं। So these are few things जो आपको प्रैक्टिस में होनी चाहिए।
ओके, अच्छा एक और कमांड, जब भी मैंने आपको, अ, डैश की कमांड दिखाई थी, याद है मैंने आपको कहा था टर्मिनल ओपन करें, यहाँ पे जाएं टर्मिनल के अंदर और यहाँ पे जाके लिखें Python space app dot py और इसको एंटर करें, याद है वो वाली चीज़? तो अक्सर कहा डैशबोर्ड्स ऐसे रन करते हैं, ठीक है। लेकिन आप क्या कर सकते हैं, आप यहाँ से भी रन कर सकते हैं अपना स्क्रिप्ट। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे मौजूद हूँ, पी डब्ल्यू डी, ये मेरे पास इस तरीके से ये वाला मेरा डायरेक्टरी है Python मैजिक की। यहाँ पे मैं एक कोई नई ऐप बना लेता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ right click app dot py, ठीक है, और इसको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ import pandas as P D, right हो गया। मैं इसको सेव कर लेता हूँ। अब ये जो मैंने स्क्रिप्ट बनाया है ना ऐप डॉट पाई का, ये डायरेक्टली मैं Jupyter notebook से भी रन कर सकता हूँ, ठीक है। कैसे? पहले तो मैं देखता हूँ कि मेरे पास इस, इसके अंदर क्या है। मैंने एल एस दबाया, ये मेरे पास इस, इसके अंदर ये वाली फाइल्स मौजूद हैं, ऐप डॉट पाई मैंने रन करनी है, ठीक है। उसके लिए मैं क्या करूँगा, इससे लिखूंगा run space app dot py like this. वो ऐप पीछे रन हो गई है, ठीक है। अब उसकी आउटपुट यहाँ पे नहीं आनी, वो सिंपली मैंने Python के अंदर रन की है and that's it, nothing more than that. वो सिर्फ रन की है। और ये यूजुअली तब होता है जब आप टर्मिनल के अंदर कुछ करना चाहते हैं और आप उसकी कमांड को यहीं पे रन कर देते हैं, ठीक है। रन ऐप डॉट पाई, तो ये ऑटोमेटिकली रन हो गई। अब इसके अलावा अगर आप चाहते हैं अपना स्क्रिप्ट रन करना तो आप स्क्रिप्ट पूरे का पूरा लिखेंगे और यहाँ पे लिख सकते हैं माई स्क्रिप्ट डॉट पाई, राइट जी, ओके। एक और कमांड है जो इंपॉर्टेंट है, that is percent percent capture. मैं सिर्फ आपको वो बता रहा हूँ जो ज़रूरी है। माई आउटपुट इसको कैप्चर करके हम इस तरीके से लिख देते हैं, हेलो वर्ल्ड की बजाय हेलो codanics लिख देता हूँ। लेट्स सी, मैं इसे रन करता हूँ। ये मेरे पास माई आउटपुट जो है ये कहाँ पे गई होनी है, कोई बता सकता है कहाँ पे गई होनी है? मेरे पास यहाँ पे भी नहीं है, ये रही। आप एक आउटपुट को कैप्चर के थ्रू कैप्चर भी कर सकते हैं and then you can later on write it down as well. So जो भी आपकी आउटपुट होगी वो इस माई आउटपुट के अंदर सेव हो चुकी है, ठीक है। वो डायरेक्टली यहाँ पे प्रिंट नहीं हुई, वो कैप्चर हो गई है, यानी कि उसे बाहर नहीं जाने दिया, उसे वहीं पे रोक लिया। आ जाते हैं उसी रास्ते। सो समथिंग लाइक कैप्चर आजकल जो हो रहा है, सही है। And then we can run different kinds of H T M L bash script inside Python. Like मैं यहाँ पे लिखता हूँ एच टी एम एल और मैं एच टी एम एल का पूरा स्क्रिप्ट लिख सकता हूँ यहाँ पे, समथिंग लाइक दिस।
ठीक है, है ना मज़े की बात। अब मुझे बताएं कि अगर मैं इस तरीके से एच टी एम एल लिख सकता हूँ, इसका मतलब मेरी नोटबुक में यहाँ पे खूबसूरती नहीं आ जाएगी आउटपुट के अंदर। सो ये यूज़ करनी है चीज़ें, सिर्फ हम देखने के, अ, शुगल से नहीं लगे हुए। ये देखें यहाँ से कोलैप्स भी हो जाएगी, सिर्फ ये रहेगा फिर, है ना मज़े वाली बात। सो ये नोटबुक है, इसके अंदर अब मैं हेडिंग टू भी दे सकता हूँ, पैराग्राफ भी लिख सकता हूँ, टेक्स्ट भी लिख सकता हूँ। ये एच टी एम एल टैग्स होते हैं बाकायदा। एच टू लिखता हूँ मैं, दिस इज़ हेडिंग टू, ये देखिएगा ये उससे छोटी, फिर उससे छोटी। ये एच टी एम एल टैग्स होते हैं। ये स्टार्टिंग टैग होता है, ये एंडिंग टैग होता है, इसके दरमियान में जो भी आए वो उस साइज़ का या उस तरीके से आ जाता है। ये एच टी एम एल लैंग्वेज का टैग होता है, ठीक है। फिर एच टी एम एल के अलावा जिन लोगों को बैश का शौक़ है, यानी कि जो बायो इन्फॉर्मेटिशियन है या बायो, बायोलॉजी के, बायोलॉजी के डेटा साइंटिस्ट बनना चाह रहे हैं, उनके लिए ये है कि आप डबल परसेंटेज बैश और जो भी आप बैश की कमांड लिखेंगे वो यहाँ पे रन होगी, ठीक है। और उसके लिए आपको ऑफ कोर्स बैश होना ज़रूरी है आपके सिस्टम के अंदर, अदरवाइज़ वो रन नहीं करेगी, right. And then let's see, इसके अलावा I think so these are the most important ones. बाकी हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे मैं जाता हूँ, यहाँ पे लिख देता हूँ Python notebook magic commands. तो आप यहाँ पे भी देख सकते हैं बिल्ट इन magic commands जो हैं यहाँ पे पड़ी हुई हैं सारी की सारी, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कौन कौन सी हैं। एलियास है, मैजिक है, and there are many other commands. ये सारी की सारी आप यहाँ से देख सकते हैं कैसे आपने यूज़ करनी है एंड किस, किस तरीके से आप इसको, आ, यूज़ में लेके आ सकते हैं। यहाँ पे कोंडा की कमांड भी थी, यस, इसको ट्राई करें, कोंडा ई एन वी लिस्ट, पता नहीं चलनी है कि नहीं, चल पड़ी है भाई, मुबारक हो। तो ये मेरे लिए न्यू है by the way. This is how, uh, learning goes on, that's good thing. यहीं पे मेरे सारे इन्वायरमेंट, इन्वायरमेंट्स आ गए और यहाँ से मैं एक्टिवेट नहीं कर सकता क्योंकि कर्नल साहब चल रहे हैं, कर भी लूँ तो वो काम नहीं करेगा। But this is how you can play with it. That's nice. Conda की आ गई है, and yes other you can see here. तो मैं ये लिंक जो है इसको कॉपी करता हूँ, यहीं पे मैं पेस्ट कर देता हूँ मार्कडाउन के अंदर। Here you can find more commands.
ये मैंने डायरेक्ट लिंक पेस्ट कर दिया ताकि आप इस पर क्लिक कर लें। मैं इसको हाइपर लिंक भी बना सकता हूँ, but I think this is fine. So magic commands आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाली हैं। अब आपकी नोटबुक्स और भी शानदार किस्म की बनेंगी और इसमें और भी चार चांद लगेंगे। एक बात मैं बताना यहाँ पे भूल गया, उसको मैं अभी मेरे माइंड में आई है, and I would, uh, recommend you that सिर्फ magic commands नहीं, मार्कडाउन के अंदर आप एच टी एम एल भी यूज़ कर सकते हैं एंड मार्कडाउन को भी बहुत कमाल बना सकते हैं। आपको एक मिसाल दिखाता हूँ। ये मेरे पास चैट जी पी टी है, ठीक है। मैं इसको ओपन करता हूँ चैट जी पी टी को विंडो के अंदर। पहले मैं यहाँ पे लिखता हूँ, uh, this is my notebook and I am writing it. मैंने सिर्फ और सिर्फ ये एक छोटी सी हेडिंग लिखी, ठीक है। इसी को मार्कडाउन के अंदर मैं डिफरेंट स्टाइलिंग करके अच्छा कर सकता हूँ, सिंपल लाइक दिस, ठीक है। बोल्ड कर दिया, इटैलिसाइज कर दिया। लेकिन मैं अगर इस सेल को ओपन करूं, राइट क्लिक करूं, को पायलट पे जाके यहाँ पे एक्सप्लेन, फिक्स और बाकी चीज़ें हैं, लेकिन मैं चाहता हूँ एडिटर इनलाइन चैट। मैं यहाँ पे इसको बोलता हूँ change this to H T M L and make this yellow colour with dark background, background and also provide the option to change font style and size. Let's see. अब ये होता क्या है कि यहाँ पे आपके पास अगर ये मेरे पास ये सारा टैग आ गया है, आई विल जस्ट चेक कि ये काम करता है कि नहीं करता, then we will talk about it. Nothing changed, कुछ भी चेंज नहीं हुआ इसका। सो मैं इसको दोबारा से यहाँ पे एंटर करता हूँ, नो नथिंग चेंज। अब इसका और तरीकाकार क्या हो सकता है, मैं इसको कॉपी करूँ, यहाँ पे मैं पेस्ट करता हूँ, change this to be used in a markdown cell. Let's see, copy करता हूँ, वापस जाते हैं, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ एच टी एम एल के अंदर एंड इसको रन करता हूँ। डिडंट वर्क। ये तो सिर्फ कोड बना के दे रहा है। No, it will not work like this. So what I am going to show you is, मैं अगर मैं स्टार्ट से ही वेरिएबल्स के अंदर, नॉट हियर, या here. ये वाली स्टाइलिंग अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ से, मैं ये दिखाना चाह रहा था बेसिकली, और इस पर टाइम मैं ज़्यादा नहीं लगाना चाहता। So I will just paste it here. ये है जी। सो मैंने यहाँ पे क्या किया है, H two style tagging use की है, ठीक है। यहाँ पे स्टाइल लिखा है, फॉन्ट की फैमिली पॉपिंस लिख दी है, आप कोई भी चेंज कर सकते हो। फॉन्ट वेट मैंने बोल्ड कर दिया, कलर येलो कर दिया, और यहाँ पे टेक्स्ट जो भी आप लिखेंगे इसके अंदर वो इसके सामने इस तरीके से प्रिंट होके आ जाएगा। सो ये स्टाइलिंग बहुत ज़रूरी है, आपको समझनी पड़ेगी ये किस तरीके से करनी है। इसका बैकग्राउंड भी चेंज हो सकता है। अब यहाँ पे अगर मैं कंट्रोल आई प्रेस करूँ तो नॉट नॉट दिस आई, यहाँ पे जाके को पायलट से कहता हूँ, इसको मैं कहता हूँ एडिटर इन लाइन को कि change the text background as well. Let's see ये क्या करता है। यहाँ पे इसने कहा है जी बैकग्राउंड कलर ब्लैक कर दो, ये ब्लैक हो गया। समझ आ रही बात की? ये मैंने क्यों किया है? क्योंकि जब आप इसे गिटहब पे देखेंगे तो आप इसको अच्छे से यूज़ कर पाएंगे, otherwise it would be difficult. ठीक है। एंड ऑफ कोर्स अगर आप इसको गौर से देखें तो ओके जी, नाम के स्पेलिंग गलत थे। Okay, thank you for reminding me Shoaib भाई। और ये इनलाइन स्टाइलिंग है जो आप अगर H T M L C S S वगैरह को जानते हैं, हसन सबूर भाई ने भी ये कमेंट कर दी, but I I just wanted to say कि आप इस कोड को सीख लें, दैट्स इट। अगर इसको मैं एच वन करूँगा तो ये हेडिंग वन हो जाएगी, otherwise it will be heading two. और आप एक ही जगह पे heading one and two different किस्म की हेडिंग्स जो हैं वो ऐड कर सकते हैं एक ही सेल के अंदर, and this is how it will work. ठीक है। सो अगर आप यहाँ पे अब गौर करें, this will be like this, and इससे आपकी नोटबुक के अंदर थोड़ी सी चेंजिंग आएगी which which is quite distinguishable अगर आप किसी और के साथ अपनी नोटबुक को कंपेयर करते हैं। यहाँ पे येलो की बजाय आ, मुझे नहीं पता अगर कोई यहाँ पे सी एस एस एक्सपर्ट बैठा है उसे पता होगा कि हेक्स कोड यूज़ किए जा सकते हैं कि नहीं। हेक्स कोड अगर मैं इसको ग्रे करता हूँ तो ये हो गया मेरे पास ग्रे, ये टेक्स्ट कलर चेंज हो गया। अगर मैं बैकग्राउंड को है, चलें मैं देखता हूँ हेक्स कोड कोई भी रखता हूँ, यहाँ पे हम हेक्स कोड उठाते हैं, से for example hex codes, H T M L hex codes, यहाँ से मैं थोड़ा सा ये वाला कोड उठाता हूँ, ये वाला, ये हमारे पास कोड है, मैं इसे कॉपी करता हूँ, let's go back, paste here, yes it is working fine. So you can use it in styling as well, that's a good thing. And here you go, इस तरीके से आप जो है वो स्टाइलिंग कर सकते हैं inside your Jupyter notebook. इसका मेन मकसद यही है कि आपके Jupyter notebook को स्टाइलिंग करना, क्योंकि अब से आगे जो हम काम करने वाले हैं उसमें ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। ठीक हो गया।